हमारे सभी लेटेस्ट न्यूज़ पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए News In Hindi चैनल को और साथ में घंटे के बटन को दबाना ना।
दोस्तों रेनॉल्ट्स की upcoming car C L I O Bharat में होगी जल्द लॉन्च। जानिए स्पेसिफिकेशन और कीमत के बारे में। दोस्तों रेनॉल्ट्स की स्पोर्टी और बोल्ड लुक देने वाली ये कार केवल पाँच से सात लाख रुपए के बीच में भारत में लॉन्च होगी और दोस्तों, ये दोनों वेरिएंट में आपको उपलब्ध करवाई जाएगी, यानी पेट्रोल और डीजल वेरिएंट में। इस कार के भारतीय सड़कों पर आने की उम्मीद 2020 में लगाई जा रही है। इंजन की बात करें तो दोस्तों, इसमें आपको 1.4 लीटर का टर्बो चार्ज इंजन मिलता है, जो आपको 5000 आरपीएम पर 90 bhp और 1650 आरपीएम पर 135 mm का पिकअप टॉर्क जनरेट करके देती है। इस इंजन को स्टॉप एंड स्टार्ट सुविधा से लैस किया जाए, जो इंजन को बेहद प्रदर्शन करने में सक्षम बनाती है। दोस्तों, जो पेट्रोल वेरिएंट है वो आपको 23 किमी का माइलेज देता है। अब बात करते हैं डीजल वेरिएंट की, तो डीजल वेरिएंट को स्टॉप और स्टार्ट टेक्नोलॉजी के साथ 1.5 लीटर डीसीआई इंजन से लैस किया गया है। ये इंजन आपको 220 आरपीएम पिकअप टॉर्क के साथ 4000 आरपीएम पर 90 bhp की अधिकतम शक्ति प्रदान करता है। और दोस्तों, ये सिक्स स्पीड ट्रांसमिशन के साथ टीसीआई से लेस है। उम्मीद की जा रही है कि कार 185 किमी प्रति घंटे की टॉप स्पीड देगी और 12 सेकंड में ये 100 किमी प्रति घंटे का आंकड़ा छू देगी। दोस्तों, एक्सटीरियर की बात करें तो कार के फ्रंट में आपको ग्लॉस ब्लैक बैकग्राउंड के मुकाबले एक बड़ा वर्टिकल रेनो का लोगो देखने को मिलता है और साथ में दोस्तों क्रोम टीम हेडलाइट्स मिलती है और LED day time running lights मिलती है, जो इसे काफ़ी एग्रेसिव लुक देती है। इंटीरियर की बात करें तो दोस्तों, इस कार में डैशबोर्ड को काफ़ी आकर्षक लुक के साथ बनाया गया है और साथ में इसमें आपको सेवन इंच का इंफोटेक सिस्टम देखने को मिलता है और मल्टीमीडिया सिस्टम के साथ आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी, एंड्रॉयड प्ले और एप्पल प्ले जैसे फंक्शन भी मौजूद हैं। बात करें दोस्तों इसकी सेफ्टी फीचर्स की तो कार को ऑलरेडी फाइव स्टार क्रैश परीक्षण रेटिंग मिली हुई है। कार सभी स्टैंड सेफ्टी फीचर्स के साथ आती है, जैसे कि दोस्तों एबीएस के साथ and EBD and dual airbags and back assist and ESI and SRS tension control और क्रूज कंट्रोल जैसे फीचर्स मौजूद हैं। तो दोस्तों रेनॉल्ट्स की आपको C L I O car कैसी लगी और जैसे कि मैंने बताया कि ये 2020 के स्टार्टिंग में लॉन्च भारत में कर दी जाएगी। अब फटाफट से कमेंट बॉक्स में जाइए और अपनी राय बताइए कि आप इस कार को लेना चाहेंगे या नहीं लेना चाहेंगे। और वीडियो को दोस्तों बिना लाइक करे तो बिल्कुल मत जाइएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।